Hello everyone, welcome to my channel. तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे triple I T Pune, that is Indian Institute of Information Technology Pune की तरफ से आई हुई कुछ वैकेंसीज़ के बारे में। तो गाइज़ देखिए, अच्छा चलिए पहले आपको दिखाते ही हैं। तो देखिए ये है वेब पेज या होम पेज, ये है website which is triple I T P I I T P dot A C dot in. तो आपको इस पर विज़िट करना है, उसके बाद आपके सामने ये पेज ओपन होगा, ठीक है। इसमें आपको स्टार्टिंग में ही मिल जाएंगी लेटेस्ट न्यूज़, जैसा कि अभी आपको यहाँ पे दिख रहा है। वेट, तो यहाँ पे कुछ न्यूज़ हैं रिक्रूटमेंट से ही रिलेटेड हैं। देखिए फर्स्ट है recruitment advertisement for the post of assistant professor grade two level ten, department of humanities, social sciences and management. Then second है assistant professor again at C S C department. Third है वैकेंट पोस्ट के लिए डिपार्ट वैकेंसीज। फोर्थ है असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए, तो थर्ड वाली असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए नहीं है, दूसरी है। फिफ्थ में है वॉक इन इंटरव्यूज़ के लिए नोटिस। तो चलिए हम वन बाय वन देखते हैं और आई थिंक मैं फाइव इन फाइव नोटिस के बारे में ही ब्रीफली डिस्कस करूँगी। और आप चाहें तो प्लीज़ आप एक बार बाकी जो नोटिफिकेशंस हैं उन्हें भी देख लीजिएगा, एल्स अगर मुझे ज़रूरत लगती है तो मैं दूसरा वीडियो बना दूँगी, राइट, बिकॉज़ बहुत ज़्यादा ड्यूरेशन हो जाएगी तो अच्छा नहीं है। इंपॉर्टेंट है कि आप तक ये इन्फॉर्मेशन हो आपके पास कि ये जो फॉर्म्स हैं वो अवेलेबल हैं, आप में से कोई इंटरेस्टेड है, कोई एलिजिबल है तो आप फिल कर सकते हैं। तो चलिए वन बाय वन ओपन करते हैं। सबसे पहले फर्स्ट वाले को ओपन करते हैं। ओपन करने के लिए बस आपको इस पर क्लिक करना है, तो आपके सामने एक दूसरा पोर्टल या पेज ओपन होगा जो कि अभी ओपन हो चुका है, जैसा कि आपको दिख रहा है। फर्स्ट रिक्रूटमेंट एडवर्टीजमेंट, इसमें दो ऑप्शंस हैं आपके पास। ये जो दो टैब्स दिख रहे हैं दोनों ही पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं आप। सबसे पहले डिटेल्स डाउनलोड कीजिएगा जिसे अभी हम देखेंगे और एप्लीकेशन भी देखेंगे, बट ये बेसिकली एप्लीकेशन फॉर्म है। तो सबसे पहले डिटेल्स को डाउनलोड कीजिएगा आप भी, इसी तरह सेम प्रोसेस सब में है। तो चलिए डिटेल्स ओपन करते हैं और देखते हैं। यस, तो ये है वो पीडीएफ, फोर्थ ऑफ जनवरी डेटेड है, लास्ट डेट वगैरह देख लीजिए। स्टार्ट हुआ है या बेसिकली एडवर्टीजमेंट पब्लिश हुई है फोर्थ ऑफ जैन को। फीस सबमिशन की लास्ट डेट है थर्ड फेब, तीन फरवरी। और सॉफ्ट कॉपी भेजने की या बेसिकली अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो है थर्ड फेब, और हार्ड कॉपी भी आपको भेजनी है तो वो वहाँ इंस्टीट्यूशन में पहुँच जाए उसकी डेट है एट्थ ऑफ फरवरी, राइट। और यही कॉमन है सब में। चलिए हम अभी देखते हैं। सो देखिए ये आप देख सकते हैं जो भी चीज़ें मेंशन हैं, हम सब्जेक्ट्स देख लेते हैं। वैसे इसमें सब्जेक्ट्स में क्या मेंशन, चलिए तो देखिए असिस्टेंट प्रोफेसर है, मैंने पहले बताया। एसेंशियल क्वालिफिकेशंस हैं या एसेंशियल एसेंशियल क्वालिफिकेशन है पीएचडी, पीएचडी होल्डर आपको होना चाहिए, और अगर ये भी है तो अच्छा है। और ये क्या है तो एससीआई जर्नल में आपका एक पब्लिकेशन हो। उसके बाद एज मैक्सिमम है फोर्टी ईयर्स। एसेंशियल क्वालिफिकेशन आप देखेंगे तो पीएचडी ये लिखा है रिस्पेक्टिव डिसिप्लिन में, और बाकी फर्स्ट क्लास से ज़्यादा मार्क्स हो डिग्री में, दैट इज़ एमएससी है, बीएससी है, उन सब में, और सीजीपीए भी मेंशन है। तो पोस्ट आप देख सकते हैं, एलिजिबिलिटी या सब्जेक्ट्स जो हैं, देखिए B A in English and M A in English या इक्विवेलेंट हो और P H D that is English के लिए ये पोस्ट है और स्पेशलाइजेशन ये हो सकती है। अगर ये भी नहीं है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि देखिए यहाँ लिखना, लिखा है includes but not limited to, सिर्फ इस, इस तक लिमिटेड नहीं है बट हाँ ये इंक्लूडेड है। अगर ये है तो वेल एंड गुड, नहीं भी है तो भी you can apply, right. Contract basis पे है, एप्लीकेशन फ़ी है जनरल की फाइव हंड्रेड रुपीज़ और जी एस टी नाइन्टी, तो टोटल फाइव नाइन्टी। रेस्ट बाकी सबके लिए कोई भी फीस नहीं है, ठीक है। और ये सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन आप देख लीजिएगा, राइट। प्लीज़ सब कुछ एक बार पढ़ लीजिएगा, उसके बाद ही अप्लाई कीजिएगा। अब हम सेकंड नोटिफिकेशन देखते हैं और अप्लाई आपको इसी लिंक पे करना है, वेट, इसी वेबसाइट पे जाकर अप्लाई करना है और लिंक में मिल भी जाएगा इसका आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। हार्ड कॉपी भेजनी है सारे सर्टिफिकेट्स वगैरह इस एड्रेस पे। तो कोई और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप बता सकते हैं। बस तो चलिए नेक्स्ट वाले का भी इसी तरह हम पीडीएफ देखते हैं। ये है सेकंड वाले का पीडीएफ, लास्ट डेट देख सकते हैं आप, लास्ट डेट है फोर्थ फेब, ठीक है, और हार्ड कॉपी भेजने की लास्ट डेट है टेंथ ऑफ फेब, उन तक पहुंच जाए। ये सी एस सी डिपार्टमेंट वाला जो मैंने आपको इनिशियली दिखाया था वो है। इन सभी की लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Essential qualification yes again PhD है और पब्लिकेशन वगैरह जो है आप देख लीजिए। एलिजिबल जो डिग्री है, ठीक है, जिस, जिसके होने पे ही आप एलिजिबल हैं वो तो आपको बताया, पीएचडी हो। साथ में देखिए और क्या लिखा हुआ बी ई बी टेक, तो क्योंकि सी एस सी है तो आप बी ई अगर बी या बी टेक हैं सी एस सी में, I T में तो आप अप्लाई कर सकते हैं, या एम ई एम टेक भी हैं तो भी, और पी एच डी भी होनी चाहिए। स्पेशलाइजेशंस आप देख सकते हैं, राइट। तो एप्लीकेशन फ़ीस के लिए लिखा हुआ है वही है सेम जो भी लास्ट हमने देखा पीडीएफ में, तो सब कुछ सेम ही है, बस पोस्ट वगैरह का डिफरेंस है और एलिजिबिलिटी में ऑब्वियसली जब पोस्ट अलग डिपार्टमेंट की है तो एलिजिबिलिटी भी अलग है। तो यस प्लीज़ सारी इन्फॉर्मेशन देख लीजिएगा अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं। अब हम मूव करते हैं नेक्स्ट पीडीएफ पे। यस ये है थर्ड, तो देखिए ये है vacant post different different levels पे उसके लिए, ठीक है। ये असिस्टेंट प्रोफेसर नहीं, ये नॉन टीचिंग पोस्ट हैं, राइट। लास्ट डेट है इसकी ट्वेंटी जैन, राइट। तो वेट, यस देखिए फोर्थ को पब्लिश हुआ था और लास्ट डेट है ट्वेंटी जैन, बीस जनवरी। सो I will try कि मैं ऐसे मेंशन कर दूँ इसको, क्योंकि लास्ट डेट दोनों दोनों एडवर्टीजमेंट्स की अलग अलग हैं, टीचिंग और नॉन टीचिंग पोस्ट की। तो देखिए पोस्ट है internal auditor, consultant, finance officer की, सीए अगर आप हैं कंप्लीट किया हो आपने तो आप अप्लाई कर सकते हैं, या फिर अगर आप अपने आई सी डी, आई सी डब्ल्यू या फिर आप एम बी ए हैं फाइनेंस से तो भी एक्सपीरियंस भी इसमें मांगा हुआ है। देन अकाउंटेंट या कंसल्टेंट और नेटवर्क इंजीनियर, ये सभी पोस्ट हैं। और बाकी आप देख लीजिएगा जो भी इमॉलमेंट्स वगैरह हैं, ये सारी चीज़ें, रूल्स वगैरह। अब हम नेक्स्ट वाला जो नोटिफिकेशन है, एडवर्टीज़मेंट है, उसे ओपन करते हैं।
ये है नंबर फोर्थ वाला जो मैंने इनिशियली आपको दिखाया था, वो नोटिफिकेशन ईसी इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट के लिए है। लास्ट डेट वगैरह सेम है, असिस्टेंट प्रोफेसर वाली है। तो हम इसमें एलिजिबिलिटी पे चलते हैं। देखिए Ph.D तो होनी चाहिए, जर्नल वगैरह के लिए सेम चीज़ें हैं, डिफरेंस है एलिजिबिलिटी में। सो बी बी टेक अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग से हैं या इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं, या फिर एम ई और एम टेक हैं आप इन्हीं स्ट्रीम सब्जेक्ट से तो आप अप्लाई कर सकते हैं। साथ में Ph.D होना ज़रूरी है। स्पेशलाइजेशंस आप यहाँ पे देख सकते हैं। और अगेन सेम चीज़ है कि लिमिटेड नहीं है कि यही हो तभी, बट अगर है तो अच्छी बात है, ठीक है। तो अगर आप इस ब्रांच से हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ी वगैरह सारी डिटेल सब कुछ सेम है इसमें भी। अब हम फिफ्थ वाली लास्ट नोटिफिकेशन देखते हैं। वेट, तो ये है नंबर फिफ्थ वाली जो एडवर्टीजमेंट है उसका नोटिफिकेशन वॉक इन इंटरव्यूज़ के लिए है। ये online interviews basically. So publish हुआ था सेवेंथ जैन को और लास्ट डेट है ट्वेंटी नाइन्थ जैन, ठीक है, रिसीव करने की सॉफ्ट को, मतलब बेसिकली आप अप्लाई कर सकते हैं ट्वेंटी नाइन तक कंप्लीट कर लीजिएगा प्रोसेस, ठीक है। डिपार्टमेंट्स वगैरह हम देख लेते हैं। सो देखिए पोस्ट है असिस्टेंट प्रोफेसर ऑन कॉन्ट्रैक्ट है, इमोलमेंट्स है up to eighty thousand rupees per month और forty years maximum age. Essential qualification that is basically department. So देखिए ये आई हैं वैकेंसीज या इंटरव्यू है सी एस सी डिपार्टमेंट में, that is computer science and engineering. आप बी बी टेक हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं और इस मार्क्स के साथ हैं तो ठीक है। And also M E M tech वाले भी अप्लाई कर सकते हैं और एंड Ph.D भी हो, राइट। उसके बाद electronics and communication engineering branch में है तो उसमें भी सेम चीज़ें हैं, देख लीजिएगा। और applied maths and data science में भी है, तो इसके लिए बीएससी मैथ्स या डेटा साइंस वाले भी एलिजिबल हैं। यस, तो और क्वालिफिकेशन या डिज़ायरेबल क्या है, पब्लिकेशन कहाँ होना चाहिए, ये सारी चीज़ें मेंशन है। इंटरव्यू डेट आपको बाद में बताई जाएगी और बाकी कंडीशंस या इंस्ट्रक्शंस जो हैं वो प्लीज़ आप देख लीजिएगा। तो बस यही थी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में। हम एक बार पहले फिर से विज़िट करते हैं होम पेज। तो ये देखिए ये है वेब पेज, आपको मैंने बताया ही फाइव तक हमने पीडीएफ डिस्कस कर ली हैं, रेस्ट आप भी देख लीजिएगा। अगर अभी भी वैलिड है तो आप अप्लाई कर सकते हैं और अगर कोई इशू होता है तो आप बताइए, अदरवाइज I will try कि मैं वीडियो बना दूँ, ठीक है, अगर टाइम रहता है तो। तो यस, ये था आज का वीडियो और इन सभी पीडीएफ्स की भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगी। आपको उसे ओपन करने के लिए करना बस यही है कि जो टाइटल लिखा होगा इस वीडियो का, ठीक है, उस पर आपको क्लिक करना है, या जो उसके बगल में छोटा सा सिंबल भी आपको दिख रहा होगा उस पर क्लिक कीजिएगा तो वो ओपन हो जाएगा, बेसिकली एनलार्ज हो जाएगा। तो इसके नीचे यहाँ पे आपको लिंक्स दिखेंगी, वो ब्लू से पॉपअप होंगी, बेसिकली ब्लू कलर से दिखेंगी। आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो yes, that is it, thank you so much.